हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज अपन शुरू करने जा रहे हैं Exercise 5.3 का 6 नंबर क्वेश्चन। 5 नंबर क्वेश्चन तक पिछले वाले क्लास में हमने कंप्लीट कर लिया है। अगर वो क्लास नहीं देखी है तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से प्रत्येक क्लास को आप फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। निःशुल्क पूरा सिलेबस आपको करवाया जाएगा, एकदम शानदार तरीके से करवाया जाएगा। तो चलिएगा करते हैं शुरू क्वेश्चंस। निम्नलिखित संख्याओं में प्रत्येक के लिए वह सबसे छोटी पूर्ण संख्या ज्ञात कीजिए जिससे इस संख्या को भाग देने पर वह पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। इस तरह ज्ञात की गई संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए। इससे जो पहले क्वेश्चन आया था 5 नंबर, उसमें हमने गुणा किया था और यहाँ पे हमें भाग करना है। एक जैसे ही क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा अंतर है, आप देखेंगे इंटरेस्ट आएगा, मजा आएगा। सबसे पहले करते हैं पहला क्वेश्चन इसका दो सौ बावन। दो सौ बावन की क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे। दो सौ बावन में 2 का भाग जाता है, 2 का भाग लगा 126 आ गया। 126 में 2 का भाग दिया 63 आ गया। 63 में 2 का भाग जाएगा नहीं, इसमें 3 का भाग जाएगा, 21 आ गया। 21 में फिर 3 का भाग जाएगा, 7 आ गया। 7 में 7 का भाग जाएगा, 1 आ गया। अब देखो 2 का भी पेयर बन गया, 3 का भी पेयर बन गया, लेकिन 7 का पेयर नहीं बना, युग्म नहीं बना। लिखेंगे दो सौ बावन बराबर दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा सात। अब देखो इसका पेयर है, इसका भी पेयर है, लेकिन इसका पेयर नहीं बना, तो लिखेंगे यहां सात का युग्म, सात का युग्म नहीं बन रहा, नहीं बन रहा है। अब यहां से अगर हमें गुणा करना होता तो 7 से गुणा कर देते, और इस एक अकेले नंबर को हटाने के लिए अपन क्या करेंगे, 7 से भाग दे देंगे। यहां पे 7 का युग्म नहीं बन रहा, इसलिए, इसलिए दो सौ बावन को 7 से भाग करने पर, 7 से भाग करने पर प्राप्त संख्या, प्राप्त संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त, एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगी, प्राप्त होगी। कीजिएगा, दो सौ बावन है ना, दो सौ बावन डिवाइड बाई सात, सात तिया इक्कीस, बच गए चार बयालीस, सात छः के बयालीस, कितना आ गया, छत्तीस आ गया। फिर अपन क्या करेंगे, छत्तीस का वर्गमूल निकालेंगे। वर्गमूल भी आप हमें ज्ञात, हमें ज्ञात करना है, तो ये हो जाएगा दो गुणा तीन, तो ये बन जाएगा छः। छत्तीस का वर्गमूल क्या आएगा, छः आ जाएगा। Is that clear? Square root. इसी प्रकार से दूसरा करते हैं। हमें दे रखा है दो हज़ार नौ सौ पच्चीस, इसमें दो का भाग नहीं जाएगा, तीन का देके देखेंगे। तीन की भाजकता का रूल होता है कि सभी संख्याओं का योग अगर तीन से विभाजित है तो वो संख्या भी तीन से विभाजित होगी। यहाँ पे दो और ग्यारह, दो और नौ ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और पाँच अठारह, तो अठारह में तीन का भाग जाता है, तो इसमें भी तीन का भाग जाएगा। तीन सात इक्कीस, तीन आठ चौबीस, तीन निम सत्ताईस चला जाएगा, दो बच गया बाईस, तीन सात इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह, नौ सौ पिचहत्तर आएगा। अब यहाँ पे तीन का जाएगा तो तीन तिया नौ, तीन दुई छः, तीन पंजे पंद्रह, इसमें चला जाएगा पाँच और पाँच दस। अब इसमें पाँच का जाएगा, पाँच छः के तीस, पाँच पंजे पच्चीस, फिर इसमें पाँच का जाएगा तेरह पंजे पैंसठ, फिर इसमें तेरह का जाएगा तेरह एकम तेरह, तेरह एकम तेरह। अब यहाँ पे लिखेंगे दो हज़ार नौ सौ पच्चीस, अभाज्य गुणखंड लिखेंगे तो तीन गुणा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा तेरह, तीन का पेयर बन रहा है, पाँच का पेयर बन रहा है, लेकिन इसका पेयर नहीं बन रहा। तो यहाँ पे वही थ्योरी लिखेंगे, यहाँ तेरह का युग्म नहीं बन रहा, इसलिए दो हज़ार नौ सौ पच्चीस को तेरह से भाग करने पर प्राप्त संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगी। यहाँ पे अपन भाग कर देंगे, थ्योरी आप लिखेंगे, मैंने एक बार लिख दिया है। दो, दो हज़ार नौ सौ पच्चीस में आपको भाग करना है तेरह से, तेरह से भाग करोगे रिजल्ट आपके पास में आ जाएगा दो सौ पच्चीस, तेरह दूनी छब्बीस बच गया तीन बत्तीस, तेरह दूनी छब्बीस, फिर तेरह पाँच बच गया छः, तेरह पाँच पैंसठ, सॉरी यहाँ पे क्या बन जाएगा, पाँच बनेगा भाई, तेरह पाँच पैंसठ, दो सौ पच्चीस। और दो सौ पच्चीस का वर्गमूल क्या होता है वो लिख देते हैं यहाँ से, 225 का वर्गमूल हो जाएगा 15। ये आपका आंसर आ जाएगा प्यारे विद्यार्थियों। बहुत बढ़िया और शानदार प्रश्न है, सेम पांचवें की तरह है, बस वहां पे गुणा कर रहे थे, यहाँ पे भाग कर रहे हैं, अंतर इतने का है बेटा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्लास समझ में आ रही है तो लाइक और शेयर जरूर करें, अच्छे अच्छे कमेंट जरूर कर दें। तीन सौ छियानवे है, तीन सौ छियानवे के अपन क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो चलिएगा मैं लाइन एक बार छोटी ले लेता हूँ। यहाँ पे इसमें दो का भाग जाएगा, दो एकम दो, दो निम अट्ठारह, नौ बार जाएगा ना, दो निम अठारह, दो निम नौ बार जाएगा अठारह और दो आठे सोलह, फिर दो का भाग जाएगा, दो निम अठारह, दो निम अठारह, फिर इसमें तीन का भाग जाएगा, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, फिर तीन का भाग जाएगा ग्यारह, फिर ग्यारह में ग्यारह का जाएगा एक। तो अपन यहाँ पे लिखेंगे तीन सौ छियानवे के अभाज्य गुणनखंड क्या क्या बने, दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा ग्यारह, दो दो के पेयर बन गए, युग्म बन गए, तीन तीन के बन गए, लेकिन ग्यारह का युग्म नहीं बना। तो लिखेंगे यहाँ पे ग्यारह का युग्म नहीं बन रहा, इसलिए तीन सौ छियानवे को ग्यारह से भाग देने पे प्राप्त संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगी। और भाग लगा के देखते हैं, तीन सौ छियानवे में ग्यारह का, ग्यारह तीन तैंतीस, बच गए छः, ग्यारह छः छियासठ, छत्तीस आ गया। छत्तीस का वर्गमूल आप सभी जानते हैं, अभी लिखा था आपने, छः होता है। Is that clear? Next question पे चलते हैं। दो हज़ार छः सौ पैं, दो हज़ार छः सौ पैंतालीस है, इसमें हमें भाग देना है। सबसे पहले दो का तो भाग जाएगा नहीं, अब तीन की भाजकता का रूल देखते हैं। दस, दस, पाँच, पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह, इसमें पाँच का ही जाएगा, पाँच पाँच पच्चीस, बच गया एक, चौदह, पाँच दूनी दस और पाँच नहीं पैंतालीस, पाँच सौ उनतीस आ गया। पाँच सौ उनतीस में किसी का नहीं जाएगा, तेईस का जाएगा, तेईस बार जाएगा, तेईस में तेईस का जाएगा, एक बार आ जाएगा। अब यहाँ पे लिखेंगे दो हज़ार छः सौ पैंतालीस के अभाज्य गुणनखंड है पाँच गुणा तेईस गुणा तेईस, यहाँ पे तेईस का युग्म बन गया, पाँच का युग्म नहीं बना, तो अपन क्या लिखेंगे दो हज़ार छः सौ पैंतालीस, दो हज़ार छः सौ पैंतालीस में पाँच का युग्म नहीं बन रहा, इसके अभाज्य गुणनखंड किए थे दो हज़ार छः सौ पैंतालीस के, तो यहाँ पे पाँच का युग्म नहीं बन रहा, इसलिए दी गई संख्या या 2645 में 5 का भाग देने पे प्राप्त संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगी। तो अपन 2645 में 5 का डिवाइड कर देंगे। 5 का डिवाइड करेंगे तो देख लो क्या बनेगा, ये आपके पास में बन जाएगा 529। कितना बनेगा? 529 बनेगा। और 529 का वर्गमूल आप अच्छे से जानते हैं कितना होता है, 20 तक यानी 30 तक आपके वर्ग और वर्गमूल याद होनी चाहिए, 10 तक क्यूब और क्यूब रूट याद होनी चाहिए। तो 529 का हो जाता है या ते-, 23 हो जाता है। कितना हो जाता है? 23 हो जाता है। Very simple short and sweet question है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपको दे रखा है दो हज़ार आठ सौ, दो हज़ार आठ सौ के अभाज्य गुणनखंड करते हैं, 2 का भाग चला जाएगा, इजीली चला जाएगा क्योंकि इकाई में 0 है। 2800, 2 का भाग दोगे 1400 आएगा, फिर 2 का भाग दोगे 700 आएगा, फिर 2 का भाग दोगे 350 आएगा, और फिर 2 का भाग दोगे तो चला जाएगा 17 दूनी चौंतीस एक सौ पिचहत्तर आएगा। फिर किसका भाग जाएगा? 5 का जाएगा, पाँच तीन पंद्रह, दो पाँच पाँच पच्चीस, पैंतीस आ जाएगा। फिर 5 का भाग जाएगा 7 आएगा, 7 का भाग जाएगा 1 आ जाएगा। यानी हमारे पास में आ गया 2 के पेयर बन गए, दो बारह दो के पेयर बन गए, लेकिन 7 का पेयर नहीं बना, 5 का भी बन गया। तो लिखेंगे यहाँ पे 2800 अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा सात। पहला एक पेयर बन गया, दूसरा पेयर बन गया, तीसरा पेयर 5 का बन गया, चौथा पेयर अधूरा रह गया जो कि 7 का बनना था। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे 7 का युग्म नहीं बन रहा, इसलिए 2800 को 7 से भाग देने पे प्राप्त संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगी, जो कि मैंने पहले क्वेश्चन में ही लिखवा दिया है। अब बारी बारी से नहीं लिखेंगे, बस वहाँ पे आंकड़े चेंज करने हैं। भाग लगाओ बेटा, 7 से भाग लगाओगे, सात चौके अट्ठाईस, चार सौ बन जाएगा। और आप जानते हैं कि 400 का वर्गमूल क्या होता है, या 400 का, अ, 400 किसका वर्ग होता है, 20 का। ठीक है, 20 का वर्ग 400 होता है, 400 का वर्गमूल भी क्या होता है, 20 होता है। ये आंसर हो गया। इसके बाद में अपन करेंगे 1620 का। 1620 में 2 का भाग तो इजीली चला जाएगा, कोई दिक्कत है नहीं, कोई परेशानी है नहीं। 2 का भाग गया तो 810 हो गया। कितना होगा, 810 होगा। 810 में फिर 2 का भाग चला जाएगा, 405 आ जाएगा। 405 में 3 का भाग जाएगा, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तीन पाँच पंद्रह, एक सौ पैंतीस आ जाएगा। एक सौ पैंतीस में फिर तीन का भाग जाएगा पैंतालीस बार, तीन का भाग जाएगा पंद्रह, तीन का भाग जाएगा पाँच, पाँच में पाँच का भाग जाएगा एक। तो हमारे पास यहाँ पे पाँच का युग्म नहीं बना तो लिखेंगे सोलह सौ बीस, सोलह सौ बीस is equal to दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच। तो यहाँ पे पाँच का युग्म नहीं बना, इसलिए सोलह सौ बीस को पाँच से भाग देने पे प्राप्त संख्या एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त होगी। तो यहाँ पे लिखेंगे सोलह सौ बीस भाग में पाँच, पाँच का भाग देंगे पाँच तिया पंद्रह, बच गया एक बारह, पाँच दूनी दस, बच गया दो बीस, पाँच चौके बीस, तीन सौ चौबीस आ गया। और तीन सौ चौबीस का वर्गमूल हो जाएगा आपके पास, हो जाएगा अट्ठारह, क्या आठ उनसठ चौंसठ अठारह हो जाएगा। तो ये आपके पास में आंसर प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद में प्यारे विद्यार्थियों सात नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सात नंबर क्वेश्चन ये कहता है कि एक विद्यालय में कक्षा आठ के सभी विद्यार्थियों ने प्रधानमंत्री राष्ट्र राष्ट्रीय राहत कोष में रुपये दो हज़ार चार सौ एक दान में दिए। प्रत्येक विद्यार्थी ने उतने ही रुपये दान में दिए जितने की कक्षा में विद्यार्थी थे। कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। अगर कक्षा में पचास विद्यार्थी हैं तो एक विद्यार्थी के द्वारा दी गई राशि पचास रुपये है। अगर कक्षा में पैंतीस विद्यार्थी हैं तो एक विद्यार्थी द्वारा दी गई राशि पैंतीस रुपये है। ठीक है, जितने विद्यार्थी हैं उतने ही एक विद्यार्थी रुपये देगा। ठीक है, तो ये आपको निकालना है कि कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे या प्रत्येक विद्यार्थी ने कितने रुपए दान किया। अब यहाँ पे अपन मान लेते हैं, माना कक्षा में एक्स विद्यार्थी थे तो प्रत्येक विद्यार्थी द्वारा दी गई राशि एक्स रुपये होगी। लिखेंगे हल, माना कक्षा में, कक्षा एट्थ में विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या, और विद्यार्थियों की संख्या आपने क्या मान लिया, एक्स मान लिया। माना कक्षा एट्थ में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, एक्स है, तो प्रत्येक विद्यार्थी द्वारा, प्रत्येक विद्यार्थी द्वारा राहत कोष में, राहत कोष में दान की गई राशि, दान की गई राशि कितनी हो जाएगी? एक्स रुपये। कितनी हो जाएगी? एक्स रुपये। तब प्रश्नानुसार क्या है, एक विद्यार्थी, एक विद-, विद्यार्थी एक्स रुपये देता है और विद्यार्थियों की संख्या भी हमारे पास में एक्स है, तो एक्स गुणा एक्स बराबर कितना हो जाएगा? 2401 हो जाएगा। यानी अपन कहेंगे एक्स गुणा एक्स कितना हो जाएगा? एक्स की स्क्वायर हो जाएगा। एक्स गुणा एक्स, एक्स की स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पे है 2401, यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे, इस पे रूट लग जाएगा, यानी हमें निकालना है 2401 का वर्गमूल। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे कर देंगे 2401 का वर्गमूल। सबसे पहले इसमें 7 का भाग जाएगा, 7 का भाग जाएगा तो हमारे पास में बचेगा 343, फिर 7 का भाग जाएगा, फिर बचेगा 49, फिर 7 का भाग जाएगा 7, 7 में 7 का भाग जाएगा 1। तो यहाँ पे दो दो सात के दो पेयर बन गए, तो इसके वर्गमूल में एक एक नंबर उठा लेंगे, तो ये आपके पास में बनेगा 7 गुणा 7 कितना आ जाएगा, 49 आएगा। तो विद्यालय की कक्षा 8th में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, 49 है, और प्रत्येक विद्यार्थी द्वारा दी गई राशि भी आपको बतानी है, तो ये भी 49 ही है। Is that clear? तो 49 विद्यार्थी होंगे और प्रत्येक विद्यार्थी द्वारा दी गई राशि 49 रुपये होगी। इसके बाद में 8 नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 8 नंबर क्वेश्चन हमें दे रखा है, देखिएगा किस प्रकार से है। अब देखिएगा स्टूडेंट, 8 नंबर क्वेश्चन है कि एक बाग में 2025 पौधे इस प्रकार लगाए जाने हैं कि प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पौधे हैं जितने की पंक्तियों की संख्या हो। पंक्तियों की संख्या और प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या हमें ज्ञात करनी है। तो मान लेते हैं वही क्वेश्चन है, सेम डिटो कॉपी है, कोई दिक्कत नहीं, वही इसी प्रकार से मानेंगे, उसी प्रकार से 2025 के अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो इसका सबसे पहले तो लिखेंगे हल। माना, माना बाग में पंक्तियों की संख्या, माना बाग में पंक्तियों की संख्या, माना बाग में पंक्तियों की संख्या बराबर x, तब प्रत्येक पंक्ति में, प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या, पौधों की संख्या, पौधों की संख्या x है। अब देखो पंक्तियों की संख्या x है, प्रत्येक पंक्ति में पौधों की संख्या भी x है। अब क्या हो जाएगा, x गुणा x, टोटल कितने पौधे हैं, 2025 पौधे हैं। X का x के साथ में गुणा करेंगे तो x स्क्वायर आ जाएगा और ये आ जाएगा 2025, और यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो x is equal to 2025 पे रूट लग जाएगा, 2025 पे रूट लग जाएगा। अब अपन क्या करेंगे, 2025 के अभाज्य गुणनखंड कर देंगे, 2025 की अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो सबसे पहले इसमें 3 का भाग जाएगा, 2 का नहीं जाएगा क्योंकि इकाई अंक 5 है, 5 का भी चला जाएगा लेकिन सबसे पहले छोटी संख्या के देना है तो 3 का जा रहा है इसमें, तीन छिक्के अठारह बच गए दो, तीन सात इक्कीस, तीन पाँच पंद्रह, इसमें भी 3 का जा रहा है, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तीन पाँच पंद्रह, इसमें भी 3 का जा रहा है तो तीन सात इक्कीस, तीन पाँच पंद्रह, इसमें भी 3 का जा रहा है तो पच्चीस तिया पिचहत्तर, इसमें 5 का जा रहा है, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, ठीक है, पाँच पाँच पच्चीस, पाँच एकम पाँच, तो ये आ गया। अब इसमें इसके अभाज्य गुणनखंड लिख देते हैं, तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तीन बार है ना या चार बार, चार बार है, ये दो ही बार है। रूट से बाहर लोगे तो इसमें से एक उठा लो, इसमें से एक उठा लो और इसमें से भी एक उठा लो, तो तीन गुणा तीन गुणा पाँच, तो ये कितना आ जाएगा, 45 पौधे होंगे। पौधों की संख्या प्रत्येक पंक्ति में 45 पौधे होंगे और पूरे बाग में पंक्तियों की संख्या भी 45 होगी। इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये आपका 45 आंसर आ गया अभी यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 9 देखो, वह सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो 4, 9 और 10 प्रत्येक से विभाजित हो रही है, हो जाए। वह सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात करनी है, यानी अपन सबसे पहले निकालेंगे 4, 9 व 10 का लेसम, लेसम पे हो जाएगा एलसीएम निकालेंगे, तो लिखेंगे 4, 9 व 10 का एलसीएम क्या हो जाएगा, एलसीएम निकालेंगे तो देखो क्या बनेगा, यहाँ पे एलसीएम इस प्रकार से निकालेंगे, चार कोमा नौ कोमा दस, दो का भाग जाएगा दो बार, नौ में नहीं जाएगा, दस में जाएगा पाँच बार, फिर दो का भाग जाएगा एक बार, नौ बार, पाँच बार, तीन का जाएगा तीन तिया नौ, पाँच में जाएगा नहीं, फिर दोबारा जाएगा तीन का एक, एक, पाँच, पाँच का जाएगा एक कोमा एक कोमा।